Change the voice. यहाँ सेंटेंस दिया है I shall eat a mango. Sentence में शाल है और वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है, तो ये सिंपल फ्यूचर टेंस है। हमें इसका Passive Voice बनाना है, तो वर्ब का आगे का पार्ट है ऑब्जेक्ट, ये स्टार्ट में लेंगे हम, ए को कैपिटल कर देंगे, मैंगो। अब हेल्पिंग वर्ब आते हैं फ्यूचर टेंस में, शाल या विल. अब ये मैंगो है, फ्रूट है, तो हम विल लेंगे, अब मैंगो विल. उसके बाद आपको बी एक वर्ड लेना है, बी, will be. अब ये वर्ब है ईट, इसका थर्ड फॉर्म होगा ईटन। अब हमें बाय एक न्यू वर्ड लेना है और ये आई जो सब्जेक्ट है इसका पैसिव होगा मी, फुल स्टॉप देना है।